Bharat TV में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ में जसमेन सिंह नोनी जी हैं, डीएसजीएमसी से सदस्य हैं। उससे पहले पंजाब से बिलोंग करते हैं, किसान हैं, किसान परिवार से बिलोंग करते हैं। किसानों की समस्या बार बार उठाई है इन्होंने। 26 दिन बीत चुके हैं, किसानों का वही हाल है, बॉर्डर पर बैठे हैं, शीतलहर में बैठे हैं। वार्तालाप लगातार चल रही है केंद्र के साथ में, लेकिन कोई हल नहीं। घोषणा उन्होंने कर दी है कि आने वाले वक्त में भूख हड़ताल करेंगे। सभी पार्टीज इसमें योगदान दे रही है, चाहे वो आम आदमी पार्टी केजरीवाल जी की सरकार हो या अकाली दल बादल ग्रुप हो, कोई भी हो, तमाम विपक्ष या कांग्रेस की भी बात करें, सभी जुट चुके हैं किसानों के साथ, लगातार आवाज़ उठाई है। नोनी जी ने भी पहले भी आवाज़ उठाई है और आज फिर हम इनसे जानेंगे क्योंकि दर्द बार बार बयां किया है इन्होंने। जसमेन सिंह नोनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत भारत टीवी पर। आपने पहले भी किसानों पर बात की, खुल के बात की, अपना दर्द जताया। क्या कहेंगे सर, क्यों नहीं कोई आ, हल निकल पा रहा इतनी वार्तालाप के बाद?
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर सिख, चाहे वो कभी खेती उसने की है नहीं की है, उसका दर्द हमेशा किसानों से और खेत से हमेशा जुड़ा रहता है। हर सिख बिलोंग पीछे से उसके दादाजी परदादा जी कोई ना कोई किसान या कोई ना कोई ज़मींदार या कुछ भी ऐसे ज़मीन से जुड़े रहे और हम भी ज़मीन से जुड़े हुए हैं, चाहे खेती करें या ना करें। और रही बात पार्टियों की, पार्टियाँ बहुत छोटी सी चीज़ हो जाती है जब बात आए किसानों की। किसानों के दर्द के आगे, किसानों की बात के आगे पार्टी कहीं मायने नहीं करती है। पार्टी चीज़ अलग हो जाती है, उसका दायरा अलग हो जाता है। और इस टाइम बात आती है मानवता की, सेवा की, जो दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी आपने शुरू से देखा होगा कि जहाँ पे भी किसी तरह की भी परेशानी आती है, कमेटी वहाँ पहुँच के वहाँ सेवा करती है, ज़रूरतमंदों का साथ देती है।
नोनी जी, आपने अकाली दल बादल की बात करें या फिर दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की बात करें, आप लोगों ने वहाँ इस ज़मीनी स्तर पर उतर के मेडी मेडिकल फैसिलिटी दी, मास्क वितरण किया, लंगर की सेवा लगातार जारी है वहाँ पर। सर क्या कहेंगे, क्यों नहीं केंद्र और किसानों के बीच में बात बन रही, जबकि वो वार्तालाप लगातार कर रहे हैं। अमित शाह जी का खुद हस्तक्षेप हुआ है, मोदी जी ने मंत्र मंच से उन्हें संबोधन किया है, क्या कहेंगे सर?
लंगर की सेवा हो, मास्क की हो, मेडिसिन की हो, बाकी इलाज की भी हो। अभी एक कोई हादसा हो गया, ट्रक वाला एक बुज़ुर्ग थे सरदार जी, उन्हें हिट करके चले गए, उन्हें वहाँ एडमिट एडमिट कराने की बात हो, वहाँ रूम दिलवाने की बात हो, तो ये हमारा एक हर इंसान एक इंसानियत है कि हमें इस चीज़ से जुड़ना पड़ेगा और जुड़ना भी चाहिए।
जी।
और बात रही सरकारों की, अब बात बिल सही और गलत की नहीं रही है, अब बात आ गई है ज़िद की।
जी।
अब ये बातें ज़िद पे पहुंच गई हैं। और पर मैं यही कहना चाहूँगा, जब किसान खुश नहीं है, लोग खुश नहीं हैं, तो सरकारों का कोई फ़ायदा नहीं है। सरकार में आप आए हो तो उनकी वजह से आए हो, आप सरकार में आज जो सहूलियत और जो फैसले ले रहे हो उनकी वजह से ले रहे हो, और, और जो गलत फैसला आपने लिया है किसानों के लिए, आपको फैसला वापस ले लेना चाहिए।
जी।
इसमें पहली बार ऐसा होगा कि आप हार के भी जीत जाओगे और आपकी इज़्ज़त और ज़्यादा बढ़ जाएगी किसानों में, इंसानियत में। और मैं आपसे विनती करता हूँ कि जितने भी आपने बिल पास किए हैं जो ठीक नहीं हैं और जो किसान चाहते हैं कि वापस हों, वो होने चाहिए।
नोनी जी, आपका परिवार पंजाब से जुड़ा है। पंजाब के मोस्टली किसान, क्योंकि रेशो की बात करें तो पंजाब के किसान ज़्यादा हैं देश भर के किसान किसानों के अकॉर्डिंग। बैठे हैं, सर्द दिन और रात बिता रहे हैं बॉर्डर पर। आपका परिवार भी कहीं ना कहीं पंजाब से जुड़ा है। कुछ आपके फैमिली मेम्बर्स, चाहे वो देश में हो या विदेश में हो, बाहर से भी ये एक नेशनल इशू बनता जा रहा है, सपोर्ट आ रहा है। इसी बीच कुछ असामाजिक तत्व जिक्र इसलिए करना पड़ता है क्योंकि वो शायद उनको उनको इस्तेमाल कर रहे हैं हमारे किसान भाइयों को, जैसे कि खालिस्तान जैसे शब्द निकल के आ रहे हैं। सर, क्या कहेंगे इस बात पर आप?
मैं उन लोगों को बताना चाहूँगा कि चाहे सिख हो, अमेरिका में हो, लंदन हो, चाहे यूरोप की किसी भी कंट्री में हो, कनाडा में हो, आज तक किसी भी सिख को कोई भी परेशानी आई है बाहर तो हमने अम्बेसियों के बाहर जाके धरने दिए हैं और उनकी हक की लड़ाई हमने यहाँ बैठ के लड़ी है।
जी।
और जितने भी बाहर रहते हैं वो हमारे भाई हैं, वो हमारे ही हैं। और वो जब वहाँ पे खाना खाते हैं उन्हें वो दर्द महसूस होता है। मुझे फ़ोन आते हैं, लगातार फ़ोन आते हैं, मेरे दोस्त यार जो मेरे भाई वहाँ पे हैं वो मुझे कहते हैं कि क्या किस चीज़ की ज़रूरत है मुझे बता, मैं पैसे भिजवाता हूँ, जो चीज़ें चाहिए मैं भिजवाता हूँ। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि किसान कैसे पैसे कमाता है, कैसे राह जाता है और किस परेशानियों से लोग गुजरते हैं। और सबको पता है ये जो महीना चल रहा है ये पो का महीना है और ठंड इन दिनों इतनी पड़ती है कि आप रोड पे आप खड़े नहीं हो सकते और वो पूरी रात वहाँ सोते हैं, वहाँ आप सो के पता लगेगा।
जी।
और जो कहते हैं लोग कि बाहर से फंडिंग हो रही है, हाँ हो रही है फंडिंग, वो परिवार है हमारा, जिसे दर्द है वो देगा। और बात रही खालिस्तान की, हमारा खालिस्तान से कोई लेना देना नहीं है, हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तान में रहेंगे और जिसे जाना है वो जाए जहाँ जाना है, पर हम यहीं रहेंगे और हम हिंदुस्तानी हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
और खालिस्तान से ना हमारी कोई मांग है, ना खालिस्तान से हमारा कोई लेना देना है।
बिल्कुल।
और बात रही किसान के लिए, जो कहीं पूरी दुनिया में कहीं भी है वो किसानों से जुड़ा हुआ है और वो आप उन्हें नाम फंडिंग का दो या जिस मर्ज़ी का दो, वो इंसानियत है, वो ऐसे ही चलती रहेगी।
जी। जी। ऐसे ही चलती रहेगी लगातार।
दर्द बार बार वही बयां कर रहे हैं, चाहे किसान, चाहे वो हिंदुस्तानी दिल्ली में कहीं बैठा है, भारत में कहीं बैठा है या विदेश में बैठा है, वो पंजाबी है या फिर बिहार से बिलोंग करता है, चाहे वो किसान है या किसान परिवार से जुड़ा है, सबको यही दर्द है कि हमारे भाई वहाँ बैठे हैं जब हम लोग घरों के अंदर बैठे हैं, ठंड में बैठे हैं, कोरोना जैसी बीमारी में बैठे हैं। सर, कोरोना का भी बहुत असर बढ़ गया है। हम लोगों ने मास्क इसलिए अभी उतारे हैं क्योंकि आप तक साउंड सही से पहुंच जाए, अदरवाइज़ हम सारे प्रोटोकॉल्स का पूरा यूज़ करते हैं और पूरा फॉलो करते हैं कोरोना को लेकर के प्रोटोकॉल्स को। सर, ब्रिटेन की जो हवाई यात्रा है उसको केजरीवाल जी ने कहा है कि उसको रोका जाए क्योंकि ब्रिटेन में केस अलग रूप से बढ़ रहे हैं कोरोना को लेकर के। क्या कहेंगे हमारे दिल्ली वासियों को और जो किसान भाई हमारे सीमा पर बैठे हैं?
बिल्कुल, अभी इस चीज़ों को देखना चाहिए, समझना चाहिए। पहले हिंदुस्तान के हालात ठीक हो जाएं, पता लगे कि कुछ उन्हें परेशानी हमारी वजह से हो सकती है, उन उनकी वजह से हमें परेशानी हो सकती है, क्योंकि कोरोना जो आया ये बाहर से ही आया, इंडिया का ऐसी चीज़ें लेना देना नहीं था, ये एक वायरस है, तो जितना से बचा जाए उतना बचना चाहिए।
जी। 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 जी नोनी जी, चलते चलते सिर्फ इतना पूछूंगी, बीस किसान हमारे इस आंदोलन में शहीद हो गए, शायद उससे ज़्यादा संख्या अभी ऑलमोस्ट पर है, क्या कहेंगे सर, क्योंकि एक एक जान कीमती है।
बिल्कुल, एक एक जान कीमती है और किसान का मरना तो एक का मरना लाखों के बराबर होता है, क्योंकि एक किसान जब हल चलाता है तब काफ़ी कई लोग, लाखों लोग जाके खाना खाते हैं।
जी।
ये बीस नहीं है, बीस लाख लोग गए हैं। सरकार को ये समझना चाहिए, जल्दी से जल्दी इस चीज़ को, बिल को रोकना चाहिए और किसानों को अपने घर भेजना चाहिए। और जो किसान यहाँ बैठे हैं ये अपने कोई मौज मस्ती के लिए नहीं बैठे हैं। और जो मैं, मेरे साथ जो बीती है, हमसे रात को आठ कंबल लेकर गए और सोए दस वापस करके गए।
जी।
कहते हैं कि हमें ज़रूरत नहीं है, अब हम कहीं और जा रहे हैं, हम अभी एक दो दिन बाद आएंगे तब आपसे ले लेंगे। नहीं तो आपने देखा होगा जैसे कंबल एक बारी मिल जाओ तो लेके चला जाता है। और हम वहाँ पे कई चीज़ें देने जाते हैं तो वो कहते हैं हमारे पास है, जिसके पास नहीं है प्लीज़ आप उन्हें देके, उन्हें ज़रूर दीजिए उनकी ज़रूरत के लिए।
बिल्कुल सही बात है। जी।
और कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ कोई भी नहीं लेता।
यानी असली किसान ही बैठे हैं।
बिल्कुल असली किसान है।
जी।
और अभी यूपी यूपी मैंने भी इंदिरापुरम में देखा, वहाँ रामलाल ग्राउंड में अभी उन्होंने 200 ट्रॉली नई रेंट अपना पैसे दे के किसान लाए हैं और वहाँ पे शोर मचवा रहे हैं जी हमें इन बिल से परेशानी नहीं है, बहुत गलत कर रहे हैं और ये बड़े नीचे स्तर की राजनीति है।
जी। अच्छा। जी।
इस चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ना, जिसे नुक्स, जिसे दर्द है ना वो नहीं हिलेगा।
जी।
आप जिसे आप एक को परेशानी है चाहे आप एक करोड़ लोग ले आओ, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। जिसे एक को परेशानी है तो है परेशानी उसे एक को।
परेशानी है। ये दर्द आपने नोनी जी का सुना, जसमेन सिंह नोनी जी हमारे साथ में हैं, लगातार चर्चा करते रहे हैं इन बातों को लेकर के। डीएसजीएमसी से सदस्य भी हैं वार्ड नंबर 43 पे, वहाँ वोटें भी बन रही हैं। सिख संगत से ये भी अपील है कि वो भी अपनी वोटें बनवा लें क्योंकि इकतीस दिसंबर तक का वक्त है। बार बार ये अपील जसमेन सिंह नोनी जी ने भी की है।
और यही बात बार बार कि शांतिपूर्ण तरीके से इन्होंने भी अपनी बात रखी और किसान भी शांतिपूर्ण तरीके से बात रख रहे हैं। यही उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द वो भाई हाँ अपनी बातों को समझेंगे और केंद्र बातों को समझा पाएगा और हल जल्दी से जल्दी निकलेगा, जिससे कि वो सर्दी में अपने परिवार के बीच में जाए।